The education of youth is the foundation of a country. अर्थात जरूरी है युवाओं का शिक्षित होना। यदि किसी देश की नींव पक्की होनी है तो युवाओं का शिक्षित होना भी जरूरी है। मैं SK Mishra sharp career में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और मैंने ये टॉपिक लिया है आज put up, put off, put out, put in for. ये मैंने इसमें बताया है। पुट शब्द का बहुत यूज है। इसकी तीनों ही फॉर्म एक सी होती है, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म। ये क्रिया है और इसकी तीनों फॉर्म एक सी होती हैं। तो पुट का मैं पहले भी अर्थ बता चुका हूं, इसीलिए मैं आज Put up और ये अन्य शब्द लूंगा। Put up हाथ ऊपर करना। Put up का अर्थ है हाथ ऊपर करना। पुट your hands up, अपने हाथ ऊपर करो। Put your hands up, police कहती है ना, पुट your hands up, अपने हाथ ऊपर करो। या अध्यापक महोदय लड़कों से कहते हैं, स्टूडेंट्स से कहते हैं, पुट your hands up, अपने हाथ ऊपर करो। निर्माण करना भी इसका अर्थ होता है। I want to put up my new house, मैं अपने नए घर का निर्माण कराना चाहता हूं। I want to put up my new house. दीवार पर कुछ लगाना, इसका अर्थ होता है Put up का। He put the poster up, उसने दीवार पर पोस्टर लगा दिया। उसने दीवार पर पोस्टर लगा दिया। पोस्टर लगाने की अंग्रेजी भी यही आएगी, दीवार पर कुछ लगाने की। बढ़ाना, they are putting up the fees again, वो फिर से फीस बढ़ा रहे हैं। आजकल आप जानते ही हैं स्कूलों में फीस बढ़ती चली जा रही है। They are putting up the fees again, वो फिर से फीस बढ़ा रहे हैं। उनका काम ही है फीस बढ़ाते रहो। They are putting up the fees again, वो फिर से फीस बढ़ा रहे हैं। किसी उद्देश्य से पैसा देना। ही प्रॉमिस्ड, उसने वायदा किया, to put up the money for scheme, की योजना के लिए वो पैसा देगा। He promised to put up the money for scheme, योजना के लिए वो पैसा देगा, उसने वायदा किया। किसी उद्देश्य से पैसा देना तो वो स्कीम, योजना है जिसके लिए वो पैसे देने का वायदा कर रहा है। अब देखें बिस्तर प्रदान करना, किसी को नाइट स्टे कराना, रात को रहने के लिए बिस्तर देना, रुकने के लिए, जिससे वो आराम से सो सके। तो can you put us up next Sunday, क्या अगले इतवार को आप हमें सोने के लिए बिस्तर दे सकते हैं?
Can you put us up next Sunday, अगले संडे को, अगले रविवार को क्या आप हमें रहने के लिए, सोने के लिए बिस्तर दे सकते हैं? देखें, put up to, put up to का अर्थ है सहमत करना। Who put you up to write a letter, तुम्हें सहमत किसने करा पत्र लिखने के लिए, तुम्हें सहमत किसने करा? Who put you up to write a letter, पत्र लिखने के लिए आपको सहमत किसने किया? तो यहां पर Put up टू का अर्थ है सहमत करना। Put up with, put up with माने होता है सहन करना, सहन करना। I can not put up all this noise, मैं ये सारी आवाज, शोर बर्दाश्त नहीं कर सकता। I can not put up all this noise, मैं ये शोर बर्दाश्त नहीं कर सकता, ये जो आवाज आ रही है ना, तो ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो Put up विद बर्दाश्त करना, सहन करना। अब देखें Put off, Put off के कितने अर्थ हैं, मैंने यहां पर चार अर्थ लिखे हैं। Put off, PUTOFF। यहां पर एक बात मैं बता दूं, पहला ही सेंटेंस है, यहीं बता दूं, बत्ती बुझाना इसका अर्थ है। Put on का मतलब होता है बत्ती जलाना। Put off का अर्थ है please put off the light off, put the light off, बत्ती बंद कर दो, लाइट बंद कर दो, please put the light off. तो ये जो सेंटेंस है पुट the light off, इसके लिए Put off शब्द का प्रयोग होता है। और एक और शब्द आता है इसके लिए Put out. Put out भी इसके लिए लाइट के लिए और आग के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे कहीं आग लग गई है तो उसके लिए हमें Put off का यूज नहीं करना है, OFF, Put out का यूज करना है, Put off का नहीं कर सकते, ये फर्क है। तो Put out का प्रयोग लाइट बुझाने में हो सकता है, लेकिन Put off का प्रयोग आग लगी हुई है कहीं तो उसे बुझाने के लिए नहीं हो सकता। देखें, Put off बत्ती बुझाना, please put the light off, बत्ती बुझा दो। टालना, he put off the departure, उसने अपने जाने को टाल दिया, अपने प्रस्थान को टाल दिया। डिपार्चर माने प्रस्थान, अपने जाने को टाल दिया, प्रस्थान को टाल दिया। He put off his departure. तो टालने के लिए Put off का यूज बहुत ज्यादा आता है। Don't put me off, मुझे टालो मत। तो इस प्रकार से बेहद यूज है Put off शब्द का, क्योंकि टालने के लिए ज्यादातर इसी का प्रयोग होता है।
स्थगित करना इसका दूसरा अर्थ है। I had to put off the meeting because I was ill, क्योंकि मैं बीमार था, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने मीटिंग को स्थगित कर दिया। स्थगित करने का मतलब है आगे के लिए टाल दिया। I had to put off the meeting because I was ill, मैं बीमार था इसलिए मैंने मीटिंग को स्थगित कर दिया, बाद में होगी। मन खराब होना भी इसका अर्थ होता है। The cheese, paneer, looked nice, देखने में तो सही लग रहा था भाई, पनीर देखने में सही था। The cheese looked nice, देखने में तो सही लग रहा था। But the smell put me off, लेकिन उसकी स्मेल ने, बदबू ने मेरा मन खराब कर दिया, मूड खराब कर दिया। उसमें से बदबू आ रही थी, देखने में ऐसा लग रहा था बड़े ताजा, बड़ा बढ़िया है। The cheese looked nice, देखने में अच्छा था, but the smell put me off, लेकिन उसकी बदबू से मेरा मन खराब हो गया। अब देखें Put out का अर्थ। Put out हाथ बढ़ाना, Put out हाथ बढ़ाना, किसी चीज को लेने के लिए हाथ बढ़ाना। देखें Put out हाथ बढ़ाना। He put out his hand to steal the book, उसने हाथ बढ़ाया पुस्तक चुराने के लिए, हाथ बढ़ाया उसने। तो इस तरीके से इसका यूज होगा। ही Put out हाथ बढ़ाना, he put out his hand to steal the book, किताब चुराने के लिए उसने आगे हाथ बढ़ाया। लाइट बुझाना, आग बुझाना, अभी मैंने इसके बारे में बताया भी था। आग बुझाना, लाइट बुझाना, दोनों के लिए Put out शब्द का प्रयोग होता है, लेकिन आग बुझाने के लिए Put off का प्रयोग नहीं होगा। The fire brigade soon put out the fire, जल्दी से फायर ब्रिगेड वालों ने आग बुझा दी। और मैंने आगे लिखा है Put off का प्रयोग इस जगह नहीं होगा। अब देखें परेशान करना। Do not put yourself out for my sake. Put out का तीसरा मायने है, तीसरा अर्थ है परेशान करना। Do not put yourself out, अपने आप को परेशान मत करो। फॉर my सेक, मेरे लिए, अपने आप को परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है मेरे लिए, यह अर्थ है। Do not put yourself out for my sake, मेरे लिए।
नाराज करना। He was put out by my decision, मेरा जो निर्णय था इससे वो नाराज हो गया। ही नाराज कर दिया, मेरे निर्णय ने उसे नाराज कर दिया। He was put out, नाराज करना। He was put out by my decision, मेरे निर्णय से वो नाराज हो गया। Put in for, put in for का अर्थ होता है आवेदन करना, अप्लाई करना, एप्लीकेशन देना, प्रस्तुत करना, ये सब इसके अर्थ है। Put in for आवेदन करना, अप्लाई करना, एप्लीकेशन देना। Are you putting in for that job, क्या तुम उस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, क्या तुम उस नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हो, एप्लीकेशन दे रहे हो क्या उस नौकरी के लिए? Are you putting in for that job. Putting in for का अर्थ है आवेदन करना। Are you putting in for that job, क्या तुम उस काम के लिए, उस जॉब के लिए आवेदन कर रहे हो? पुट, तो पुट पर मैंने Put up और अनेकों शब्द साथ में लगा करके put out, put off, put up with और Put up टू, बहुत सारी चीजें दी हैं। तो ये निश्चित रूप से आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। कैसी लगी है मेरी वीडियो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। God bless you, thank you very much.